Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 24 हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 24 जो कि आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। अब से हमने अब तक हमने 23 तक, ठीक है, एक एक करके डिस्कस कर लिए। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 24 की, जो कि आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। आपका क्वेश्चन है आपका जूलॉजी का, ठीक है, और आपका bsc 2nd semester का, ठीक है। तो इसमें जानेंगे हम तंत्रिका के बारे में, ठीक है। तंत्रिका आवेग आपका क्या होता है ये आपको बताना है। कह रहा है तंत्रिका आवेग से आप क्या समझते हैं, यानी कि तंत्रिका आवेग क्या है ये आपको बताना है, मीन्स क्या समझते हैं सभी उसको बताना है जो हम समझते हैं, ठीक है, अच्छे से। इसका संवहन तंत्रिका तंतु में किस प्रकार होता है, तंत्रिका आवेग का संवहन तंत्रिका तंतु में किस तरह से होता है, इसका क्या करना है आपको पूरे का वर्णन करना है, ठीक है, <clears throat> एक्सप्लेन करना है पूरे का। कह रहा है अथवा विशिष्ट तंत्रिका का अंकित आरेख खींचिए, इसका विशिष्ट तंत्रिका का एक अंकित आरेख खींचिए, मतलब उसके सभी नाम से लिखना है, ठीक है। कह रहा है डेंड्राइट से अन्य कोशिकाओं में तंत्रिका आवेग का संचरण किस प्रकार होता है, ठीक है। डेंड्राइट से अन्य कोशिकाओं में तंत्रिका आवेग का संचरण किस तरह से होता है ये हम पढ़ेंगे, ठीक है। डेंड्राइट जानेंगे क्या है डेंड्राइट, तो इसको हमें अच्छे से एक्सप्लेन करना है। तो चलिए डिस्कस कर, करते हैं इसके बारे में कि आपका तंत्रिका आवेग क्या होता है या आप तंत्रिका आवेग से क्या समझते हैं, ठीक है। तंत्रिका कोशिका, ठीक है, क्या है आपका तंत्रिका कोशिका या Nerve सेल। Nerve सेल कह रहे कशेरुकियों में तंत्रिका कोशिका या Nerve सेल के रूप में न्यूरॉन होती है। क्या होती है भाई? Nerve सेल के रूप में न्यूरॉन, किसमें? कशेरुकियों की बात कर रहा है, ठीक है, न्यूरॉन होती है, ठीक है, Nerve सेल के रूप में। कह रहा है आकार एवं परिमाप में विशेषीकृत कोशिकाएं होती हैं। ये जो आपकी न्यूरॉन है ये आकार में, ठीक है, और परिमाप में इनका साइज एंड परिमाप कैसा होता है दोनों का भिन्न भिन्न होता है, ठीक है। ये विशेषीकृत होती है, इनका साइज आकार अलग अलग होता है। कह रहा है न्यूरॉन्स इलेक्ट्रिकल इंपल्स और आपका केमिकल सिग्नल्स के द्वारा इंफॉर्मेशन को नर्वस सिस्टम में और ब्रेन से बाकी ऑर्गन को भेजता है, ठीक है। कौन भेजेगा आपका? जो आपका न्यूरॉन का इलेक्ट्रिकल इंपल्स होगा और आपका जो केमिकल सिग्नल होगा, इसके द्वारा क्या होता है इंफॉर्मेशन, ठीक है, यानी कि सूचनाओं को नर्वस सिस्टम किसमें, तंत्रिका तंत्र और ब्रेन के बाकी सभी अंगों को भेज देता है, ठीक है, ये दोनों चीजें।
संरचना की बात करें इसकी, कह रहा है तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन में प्राथमिक कोशिकाएं साइटोन के रूप में होता है, ठीक है। जो आपका तंत्रिका कोशिका है वो न्यूरॉन में साइटोन के रूप में होता है, ठीक है। कह रहा है इससे विभिन्न कोशिका द्रव्य प्रवर्ध निकलते रह, निकले रहते हैं, ठीक है। कुछ इस तरह के प्रवर्ध जो है निकले रहते हैं। कह रहा है इनकी संख्या विभिन्न होती है, ठीक है। ये संख्या में अलग अलग छोटे बड़े और बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। इस प्रवर्धों में से सबसे लंबे प्रवर्ध को एक्सॉन कहते हैं, ठीक है। इनमें अगर आपका सबसे लंबा प्रवर्ध आपको दिखाई देगा उसे क्या कहेंगे हम, एक्सॉन कहेंगे, ठीक है। इसके अलावा सभी प्रवर्ध आपके डेंड्रॉन्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, डेंड्रॉन्स कहलाते हैं, ठीक है। बाकी आपके जितने भी प्रवर्ध रहेंगे वो आपके क्या कहलाएंगे, डेंड्रॉन्स कहलाएंगे, ठीक है। इस तरह से प्रकार की अगर हम बात करें काइंड्स, ठीक है, प्रकार कार्की के आधार पर न्यूरॉन निम्न प्रकार के होते हैं, ठीक है। न्यूरॉन को निम्न भागों में बांटा गया है, किसके आधार पर, उनके काम के आधार पर या कार्य के आधार पर, ठीक है। तो कौन कौन से प्रकार हैं ये हमने जानना है। सबसे पहला आपका हो जाएगा अभिवाही न्यूरॉन, क्या हो जाएगा, अफरेंट न्यूरॉन्स, ठीक है, अभिवाही न्यूरॉन जिसे कहते हैं, ठीक है। तो यह न्यूरॉन मुख्य रूप से ग्राही अंगों से संवेदना ग्रहण करके केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को स्थानांतरित करता है। तो ये जो आपका अभिवाही न्यूरॉन होता है इसका काम क्या होता है, ये ग्राही अंगों से जो इसको सूचना देते हैं उनसे सूचना को ग्रहण करके कहाँ पहुंचाता है, ये केंद्रीय तंत्रिका तंत्र यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम को ये स्थानांतरित करता है, ठीक है। तो ये काम हो गया इसका। दूसरा है आपका इंटर न्यूरॉन, क्या होता है, इंटर न्यूरॉन, ठीक है। <clears throat> ये मस्तिष्क एवं स्पाइनल कॉर्ड में स्थित होते हैं, ठीक है। कहाँ आपके मस्तिष्क और स्पाइनल कॉर्ड में ये होते हैं। ये विचार, भावनाओं तथा भाषाओं से संबंधित होते हैं, ठीक है। आपके मन में जो विचार आते हैं, जो आपको भाषाएं आती हैं, जो आपके अंदर भावनाएं जागृत होती हैं, तो उनका संबंध सीधा किससे होता है, आपका इंटर न्यूरॉन से होता है, ठीक है। किससे, इंटर न्यूरॉन से। ये कहाँ स्थित होता है, मस्तिष्क और आपके स्पाइनल कॉर्ड में स्थित होता है। थर्ड आपका आ जाता अपवाही, कौन सा है, अपवाही न्यूरॉन, ठीक है। पहला था अभिवाही, अब है अपवाही, ठीक है, इफरेंट। ये न्यूरॉन पेशी एवं ग्रंथियों को सूचनाएं प्रेषित करते हैं। किसको, पेशी एवं ग्रंथियों को, ठीक है। जो आपकी मसल्स होती हैं और आपकी जो ग्लैंड्स होती हैं, इनको सूचनाएं प्रदान करने का काम कौन करता है, अब अपवाही न्यूरॉन करता है, ठीक है। तो इस तरह से आपके तीन जो है न्यूरॉन तीन प्रकार के हो जाएंगे और तीनों के काम जो है अलग-अलग हैं, ठीक है। तो काम के आधार पर या कार्य के आधार पर इनको तीन भागों में बांटा गया था, ठीक है। नेक्स्ट फिगर की अगर हम बात करें, स्ट्रक्चर ऑफ मल्टीपोलर न्यूरॉन, ठीक है, कैसा है, मल्टीपोलर न्यूरॉन का स्ट्रक्चर ये आपको दे रखा है, ठीक है।
सबसे पहले इसमें जो स्ट्रक्चर बना हुआ है ये आपको बना लेना है, ठीक है। इस तरह से ये आपको देख लेना है कहाँ हमें किस तरह से नेमिंग करनी है, किस तरह से हमें स्ट्रक्चर बनाना है। तो इस तरह से आपको क्या कर लेना है, ये आपका कुछ जो है इस तरह से, और इस तरह से इसमें बहुत सारे प्रवर्ध निकले रहेंगे, ठीक है, इन्हें कहते हैं प्रवर्ध, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारे आपके इसमें प्रवर्ध जो है निकले रहते हैं, इनको आपको अच्छे से डिजाइन कर लेना है। ये आपके हो गए प्रवर्ध, ठीक है, इस तरह से ये हो जाएंगे आपके। ये आपका कुछ इस तरह से जो है तैयार हो जाएगा इसका <clears throat> न्यूरॉन आवेग, ठीक है। अब देखो इसके बीच में जो संरचना पाई जाती है इसे कहते हैं न्यूक्लियस। क्या कहते हैं? ये आपका केंद्रक होता है, ठीक है, यानी कि किसी कोशिका के सभी फंक्शंस के लिए ये क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, न्यूक्लियस, ठीक है, किसका, इसका न्यूक्लियस हो जाएगा। अब ये जो आपकी छोटी छोटी इस तरह की संरचनाएं दिखाई दे रही है, ठीक है, इनको कहते हैं हम डेंड्राइट। क्या कहते हैं? डेंड्राइट कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं इनको? डेंड्राइट। ये आपको याद रखना है, ठीक है। छोटे छोटे जो कोशिकाएं आपकी निकली रहती है इन्हें क्या कहते हैं हम, डेंड्राइट कहते हैं, ठीक है। बाकी आपका जो ये वाला भाग है ये आपका कहलाता है सेल बॉडी। क्या कहलाता है? सेल बॉडी, ये ठीक है, या कोशिका का शरीर। अब ये जो आपका एक भाग दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये कैसा आपका बड़ा भाग है, उसी बड़े भाग को हम क्या कहते हैं, एक्सॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्सॉन, ठीक है। और इस वाले भाग को क्या कहेंगे, एक्सॉन हिल लॉक। क्या कहेंगे? ये आपका होगा एक्सॉन हिल लॉक, मतलब कि एक्सॉन से आपका क्या जुड़ा हुआ है, बाकी पूरा पार्ट उसका जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका नोड ऑफ रैनवियर, ठीक है, यानी कि ये जो भाग होते हैं ये, ये आपके नोड होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? नोड ऑफ रैनवियर हो जाएगा ये, ठीक। उसके बाद इसमें जो आपकी लाइनिंग्स पाई जाती हैं, इसके अंदर कुछ इस तरह की बहुत छोटी छोटी लाइनिंग्स पाई जाती है, इन्हें कहते हैं मिलेनिंग शीट। क्या कहते हैं? माइलिन शीट के नाम से इसको जानते हैं। बाकी इसके अंदर एक छोटी सी इस तरह की संरचना पाई जाती है जिसे हम क्या कहते हैं, सेवन सेल्स न्यूक्लियस। क्या हो जाएगा आपका? श्वान सेल्स न्यूक्लियस, ठीक है, श्वान सेल न्यूक्लियस। तो इस तरह से ये आपका स्ट्रक्चर हो जाएगा, ठीक है, किसका? मल्टीपोलर न्यूरॉन का, ठीक है, किसका? मल्टीपोलर न्यूरॉन का, ठीक। देख लो एक बार इसको, चलिए आगे बढ़ते हैं।
कह रहा है तंत्रिका आवेग, ठीक है, क्या? Nerve इंपल्स, तंत्रिका आवेग। तंत्रिका आवेग एक विद्युत रासायनिक क्रिया है। क्या है आपका? एक विद्युत रासायनिक, ठीक है, इलेक्ट्रोकेमिकल क्रिया है। इसके माध्यम से एक भाग से दूसरे भाग तक सूचनाएँ प्रेषित की जाती हैं। इनका काम क्या होता है कि एक जगह से दूसरे जगह तक किसको भेजता है? ये सूचनाओं को भेजता है, इंफॉर्मेशन सेंड करता है, ठीक है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक, ठीक है। कह रहा है इसमें तंत्रिका तंतु के विराम विभव में परिवर्तन उत्पन्न करके अंग से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को उद्दीपन करता है। किससे? इसमें क्या होगा, तंत्रिका तंतु के विराम विभव में, यानी कि जहां पर वो काम करना बंद कर, जहां पर उसका जो है एक पॉइंट आपका अं-, अंतिम बिंदु हो, ठीक है, उसे हम कहेंगे विराम विभव, ठीक है। परिवर्तन उत्पन्न करके अंग से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को क्या कर देता है? उद्दीपन करता है। क्या करता है? उद्दीपन करता है। यहाँ एक से, यहाँ से एक स्वजनित क्षणिक तरंग के रूप में होता है। यहाँ से क्या होगा, एक स्वजनिक, ठीक है, यानी कि खुद से एक तरंग के रूप में क्षणिक निकलेगा, ठीक है। खुद से जो आपकी तरंग निकलेगी वो कैसी होगी, आपकी क्षणिक होगी, मतलब कुछ ही समय के लिए। इस प्रकार की तरंग तंत्रिका आवेग कहलाती है, ठीक है। इस प्रकार की तरंगों को क्या कहते हैं, तंत्रिका आवेग या Nerve इंपल्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। Nerve इंपल्स या तंत्रिका आवेग में इलेक्ट्रिकल चार्ज क्या होता है आपका, इलेक्ट्रिकल चार्ज न्यूरॉन की मेम्ब्रेन पर ट्रेवल करता है, ठीक है। जो आपका इलेक्ट्रिकल चार्ज होगा वो कहाँ ट्रेवल करेगा आपका, किसकी, न्यूरॉन की मेम्ब्रेन पर, ठीक है, किसकी, न्यूरॉन की मेम्ब्रेन या उसकी झिल्ली पर जो है ट्रेवल करता है या गति करता है। तंत्रिका आवेग दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। जो आपके Nerve इंपल्स होते हैं वो आपके दो तरह के होते हैं। नंबर एक क्या हो जाएगा आपका, अभिवाही तंत्रिका आवेग, जिसे अफरेंट Nerve इंपल्स कहा था। दूसरा हमने पढ़ा था अपवाही तंत्रिका आवेग, जो कि आपका था क्या था, इफरेंट Nerve इंपल्स था, ठीक है। तो यहाँ पर हम दो प्रकार के जो है तंत्रिका आवेग आवेग के बारे में जानेंगे, ठीक है। एक Nerve इंपल्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन में इलेक्ट्रिकल चार्ज के डिफरेंस के कारण उत्पन्न होता है। कौन सा, एक Nerve इंपल्स किसमें, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में इलेक्ट्रिकल चार्ज के डिफरेंस के कारण होता है, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन में आपका जो इलेक्ट्रिकल चार्ज होता है होगा, इसके डिफरेंस के कारण आपका एक Nerve इंपल्स जो है उत्पन्न होगा। तंत्रिका आवेगों का प्रेषण, तो तंत्रिका आवेगों आवेगों का हम कंडक्शन पढ़ेंगे या इनका प्रेषण पढ़ेंगे, ठीक है। तंत्रिका आवेगों का प्रेषण, ठीक है, कंडक्शन ऑफ Nerve इंपल्स। इस प्रक्रिया को हम निम्नलिखित चरणों में अध्ययन कर सकते हैं। किसको? तंत्रिका आवेगों का प्रेषण। ये कुछ निम्नलिखित तथ्य दे रखे हैं, पॉइंट दे रखे हैं, इनको, इनके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो ये क्या है आपका तंत्रिका आवेगों का प्रेषण। नंबर एक क्या हो जाएगा आपका? विराम कला विभव। क्या हो जाएगा आपका? रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। क्या हो जाएगा? रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल या विराम कला विभव। तो इस प्रेषण में क्या होगा? इस प्रेषण में एक्सॉन एक सिलेंडर के रूप में होता है। जो आपका एक्सॉन अभी हमने पढ़ा था, ठीक है, जो कि आपका सबसे बड़ा भाग था, ठीक है, वो किस का, किस रूप में होगा आपका? एक सिलेंडर के रूप में होगा या सिलेंडर आकार में होगा, ठीक है, जिसकी दीवार एक पतली प्लाज्मा झिल्ली के रूप में होती है। जिसकी जो दीवार होगी वो किस रूप में होगी? एक प्लाज्मा झिल्ली के रूप में बहुत पतली होगी, ठीक है, तथा एक्सोप्लाज्म भरा रहता है। उसमें क्या भरा रहेगा आपका? एक्सोप्लाज्म, ठीक है, एक्सोप्लाज्म आपका भरा रहेगा। कह रहा है एक्सॉन झिल्ली में विद्युत ध्रुवीकरण होता है। क्या होता है? विद्युत ध्रुवीकरण आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रिकल डाइपोलराइजेशन जिसे कहते हैं। कह रहा है झिल्ली की आंतरिक सतह पर नकारात्मक जबकि बाहरी सतह पर क्या होगा? सकारात्मक, ठीक है। जो आपकी झिल्ली होगी, मान लो ये आपका क्या है झिल्ली, तो बाहरी सतह पर क्या होगा आपका? नकारात्मक, ठीक है, इस तरह से, और भीतरी सतह पर क्या होगा आपका? सकारात्मक, यानी कि पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो आंतरिक सतह पर क्या होगा? नकारात्मक। ओ गलत हो गया, ये देखो, आंतरिक सतह पर आपका क्या होगा? नकारात्मक। मान लो ये, ये आपकी झिल्ली है, आंतरिक सतह पर नकारात्मक और बाहरी सतह पर क्या होगा आपका? सकारात्मक, ठीक है। यानी कि झिल्ली के अंदर आपका कैसा होगा? निगेटिव चार्ज होगा, बाहर कैसा होगा आपका? पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है, बाहरी सतह पर सकारात्मक। इस प्रकार चालन न करने वाली न्यूरॉन के बाहरी तथा भीतरी तलों पर आवेश में जो कुल अंतर पाया जाता है उसे विराम विभव कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? विराम विभव कहते हैं। अब ये कौन से आवेशों का कुल अंतर होता है? ये उन आवेशों का अंतर होता है जो क्या करते हैं, जो चालन ना करते हैं, ठीक है, किसका? जो चालन ना करने वाली न्यूरॉन, न्यूरॉन के बाहरी तथा भीतरी तलों पर आवेशों का कुल आवे, कुल अंतर होता है, ठीक है। इसे ही हम क्या कहते हैं? विराम विभव कहते हैं, ठीक है। एक न्यूरॉन Nerve इंपल्स को एक्टिवली ट्रांसमिट नहीं कर रहा होता है, ठीक है। कोई एक न्यूरॉन जो है वो क्या कर रहा होता है? ट्रांस, एक्टिवली ट्रांसमिट नहीं कर पा रहा होता है, किसको? Nerve इंपल्स को। तब क्या होता है? तब वह अपना रेस्टिंग स्टेज में होता है। क्या होता है? रेस्टिंग, ठीक है, पेस्टिंग नहीं लिखा है, तब वह रेस्टिंग स्टेज में अपना होता है, ठीक है, यानी कि आराम कर रहा होता है वो, उसके कोई मतलब नहीं है कि आपका जो ट्रांसमिट, जो आपका Nerve इम्पल्स है वो कहाँ है, उसे वो एक्टिव नहीं कर पा रहा होता है, ठीक है। लेकिन वह Nerve इम्पल्स ट्रांसमिट करने के लिए रेडी रहता है, लेकिन वह ऐसा करने के लिए सतर्क रहता है, ठीक है। Nerve इम्पल्स को ट्रांसमिट करने के लिए क्या रहता है, वो सतर्क रहता है, ठीक है। ट्रांसमिशन ऑफ Nerve इम्पल्स, ठीक है, तो Nerve इम्पल्स का ट्रांसमिशन किस तरह से होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा था कि बेचार्ज जो संचरण नहीं करते हैं, ठीक है, या चालन नहीं करते हैं, ठीक है, उनका कुल अंतर, ठीक है, आवेशों का कुल अंतर क्या कहलाता है आपका, उनका कुल अंतर ही आपका क्या कहलाता है, अभी देखा था, देखो ये आ गया, विराम विभव कहलाता है। क्या कहलाता है आपका, विराम विभव कहलाता है, ठीक है, याद रहेगा, जो चालन नहीं करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका ट्रांसमिशन ऑफ Nerve इम्पल्स दे रखा है यहाँ पर। मान लो ये आपकी क्या है, एक झिल्ली है, ठीक है, कोशिका की झिल्ली है, और ये क्या आपका प्रोपेगेशन Nerve, ठीक है, क्या है, Nerve है, जो कि क्या करेगी आपकी प्रोपेगेट करेगी, मतलब आगे बढ़ने को क्या कहते हैं, प्रोपेगेट करना कहते हैं, ठीक है, आगे बढ़ना। अभी ये यहाँ से अगर आपकी चलेगी मान लो तो क्या होगा, यहाँ पर क्या है आपका कोशिका के अंदर, ठीक है, झिल्ली के अंदर आपका क्या होता है, नकारात्मक, ठीक है, कैसा होता है, नकारात्मक, जबकि बाहर कैसा होता है आपका, सकारात्मक आवेश होता है, ठीक है। अब इसके बाद आपकी कहानी कहाँ पहुँच गई, ये आ गया आपका यहाँ, ठीक है। मान लो ये इस दिशा, इस दिशा में आपका क्या कर रहा है, न्यूरॉन जो है प्रोपेगेट कर रहा है, ठीक है, इस दिशा में। तो यहाँ पर क्या होगा, जहाँ ये जाएगा वहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, चार्ज अपोजिट आ जाएगा, ठीक है, चार्ज अपोजिट, यानी कि ये चार्ज, ये चार्ज क्या कर रहा है, इसका चालन कर रहा है, बाकी जो आपके बचे हुए चार्ज है जो चालन नहीं कर रहे हैं, ठीक है, इन्हीं का अगर हम कुल अंतर निकालेंगे तो वही क्या कहलाएगा आपका, विराम विभव कहलाता है, ठीक है, जो चालन ना करते हैं। इसके बाद यहाँ पर देख लो, यहाँ पर आ गया आपका, ठीक है, कोई न्यूरॉन आपका कहाँ गया, यहाँ पर आ गया, ठीक है, इम्पल्स। अब इसमें क्या हुआ आपका, बाहर क्या है आपका एन ए प्लस रहता है और बाहर क्या रह, अंदर क्या रहता है आपका के प्लस, ठीक है। दोनों क्या है, दोनों आपके सेम है, ठीक है। ये अंदर क्या आ रहा है, अंदर की तरफ आपका क्या आ रहा है, एन ए प्लस आ रहा है, बाहर की तरफ आपका क्या जा रहा है, के प्लस, यानी कि सोडियम, ठीक है, पोटेशियम और सोडियम, ठीक है, दोनों क्या करते हैं, इनकी बैलेंसी को बनाए रखते हैं, ठीक है, ओके। तो इन बाकी जो आपके बचे हुए हैं, ठीक है, इनके अगर कुल आवेशों का हम अंतर निकालेंगे तो भाई आपका क्या कहलाएगा, विराम विभव कहलाएगा, ठीक है। तो इम्पल्स क्या कर रहा है, इधर प्रोपेगेट कर रहा है, ठीक है, यहाँ से धीरे धीरे इधर को आपका प्रोपेगेट कर रहा है या चल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये थोड़ा सा चित्र बना देना है, ठीक है, इस तरह से, ओके, देख लो एक बार। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसकी झिल्ली कह रहा है इसको मिली वोल्ट यानी कि एमबी में मापा जाता है, ठीक है। किसमें नापते हैं? मिली वोल्ट में। किसको? विराम विभव को, ठीक है। कह रहा है यह एक कोशिका एवं यह कोशिका एवं प्राणी जाति के अनुसार परिवर्तित नहीं होता है, ठीक है। किसके अनुसार? कोशिका और प्राणी जाति के अनुसार बदलता नहीं है या परिवर्तित नहीं होता है। इस विभव का मान 600 से 100 मिली वोल्ट तक माना जाता है। कितने से? 600 से 100 मिली वोल्ट तक माना जाता है। मेढक के एक्सॉन का विराम कला विभव कितना? विराम कला विभव लगभग 71 मिली वोल्ट तथा बिल्ली के मस्तिष्क के कॉर्टेक्स में, किसमें? बिल्ली के मस्तिष्क के कॉर्टेक्स में स्थित न्यूरॉन का विराम कला विभव कितना रहता है आपका? 60 मिली वोल्ट रहता है, ठीक है। तो ऊपर क्या है आपका? मेढक का, ठीक है, कितना होता है आपका? 71 मिली वोल्ट, ठीक है। और जबकि इसका कितना होता है आपका? इसका बिल्ली के मस्तिष्क के कॉर्टेक्स में उपस्थित जो आपका विराम कला विभव होता है वो कितना होता है आपका? 60 मिली विभव होता है, ठीक है। और कह रहा है विभिन्न भिन्न भिन्न जंतुओं में इसका मान भिन्न भिन्न हो सकता है, ठीक है। अलग अलग जंतुओं के लिए अलग होता है, ठीक है। कहीं आपका 100 मिली वोल्ट मिल जाएगा, कहीं आपका 50 मिली वोल्ट मिल जाएगा, ठीक है। ये तो ये डिपेंड करता है जंतुओं पर, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें तो विध्रुवण क्या होता है? विध्रुवण, जिसे डीपोलराइजेशन कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? डीपोलराइजेशन कहते हैं। तो विध्रुवण की प्रक्रिया प्रेषण करने की प्रमुख प्रक्रिया है, ठीक है। किसकी? विध्रुवण, ठीक है। डीपोलराइजेशन की जो प्रक्रिया होती है वो प्रेषण को करने की कैसी होती है? प्रमुख प्रक्रिया होती है, क्योंकि इसमें जब कोई रासायनिक या यांत्रिक अथवा विद्युत उद्दीपन तंत्रिका तंतु से टकराता है, ठीक है, किससे टकराएगा? टकराएगा विद्युत उद्दीपन तंत्रिका तंतु से टकराएगा, तब क्या होगा? तो उद्दीपन के स्थान पर उसकी पारगम्यता में क्षणिक वृद्धि हो जाती है। जहां उद्दीपन होता है वहां क्या होता है? पारगम्यता में क्षणिक वृद्धि हो जाती है, ठीक है। पारगम्यता में क्या हो जाएगा आपका? क्षणिक वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। तेजी से वो प्रोपेगेट करेगा, ठीक है, जहां टकराएगा, जिससे सोडियम आयन अधिक संख्या में न्यूरिलेमा के अंदर विसरित हो जाता है। अभी सोडियम आपका बाहर था तो क्या हो जाएगा वहां? सोडियम आयन जो है न्यूरिलेमा के अंदर अधिक मात्रा में आपका क्या हो जाएगा? डिफ्यूज हो जाएगा या विसरित हो जाएगा, पहुंच जाएगा। यह विराम विभव के विपरीत क्रम में होता है। अभी हमने देखा था विराम विभव, लेकिन ये क्या होगा? विराम विभव के कैसे होगा? विपरीत क्रम में होगा, ठीक है, आपका विध्रुवीकरण। इसे उत्क्रम, उत्क्रम विभव यानी कि रिवर्सिबल पोटेंशियल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? उत्क्रम विभव या रिवर्सिबल पोटेंशियल कहते हैं किसको? विध्रुवीकरण को, ठीक है। कह रहा है इसके फलस्वरूप सतह पर विध्रुवण यानी कि डीपोलराइजेशन हो जाता है। क्या हो जाएगा आपका? डीपोलराइजेशन, यानी कि जो आपका पोलराइजेशन उत्पन्न हुआ या ध्रुवण उत्पन्न हुआ उसको खत्म करना क्या कहलाता है? डीपोलराइजेशन। तथा एक स्थानीय ऋणात्मक क्षेत्र का निर्माण हो जाता है। कैसा? ऋणात्मक क्षेत्र का क्या हो जाएगा आपका निर्माण हो जाएगा या वो आपका बन जाएगा, ठीक है। क्रिया विभव, एक्टिव पोटेंशियल की अगर हम बात करें तो ये एक्टिव पोटेंशियल आपका क्या होता है? क्रिया विभव, ठीक है, क्रिया विभव, ठीक है, एक्टिव पोटेंशियल। क्रिया विभव की प्रक्रिया आवेग प्रेषण की यह महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। किसकी? क्रिया विभव की जो प्रक्रिया होती है ये भी आपका क्या है? आवेग प्रेषण की एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, ठीक है, जिसमें न्यूरोलेमा पर हम बदले, इस बदले हुए विद्युत विभव जिसे इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल की क्रिया को क्रिया विभव कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? न्यूरोलेमा पर इस बदले हुए विद्युत विभव को, ठीक है, जो आपका विद्युत विभव में परिवर्तन आया है उसी को हम क्या कहते हैं? क्रिया विभव के नाम से जानते हैं। जिसमें प्रारंभिक परिवर्तन के फलस्वरूप उद्दीपन वाले स्थान पर न्यूरोलेमा के दोनों तरफ आयनिक संतुलन ब-, असंतुलन बन जाता है। क्या हो जाता है अभी? दोनों स्थान पर आपका दोनों तरफ आयनिक असंतुलन बन जाता है, ठीक है, यानी कि दोनों तरफ क्या होगा? आयनों का बैलेंस नहीं होगा, ठीक है, आयंस कम ज़्यादा हो जाते हैं और एक तरफ क्या कह रहा है कि स्थानीय विद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। एक साइड में क्या होगा आपका स्थानीय विद्युत धारा या आपका विद्युत उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। अब कह रहा है ये ऋणात्मक विधुर-, विध्रुवित क्षेत्र अपने पास की न्यूरोलेमा झिल्ली में परिवर्तन उत्पन्न करता है। अब यहाँ पर आपका क्या होगा? विध्रुवण क्षेत्र, ठीक है, कैसा होगा वो? ऋणात्मक विध्रुवित क्षेत्र होगा, जो क्या करेगा? अपने आसपास की न्यूरोलेमा झिल्ली में परिवर्तन उत्पन्न कर देता है और तंत्रिका आवेग का पथ प्रदर्शित करती है। क्या करती है भाई? अब तंत्रिका आवेग का क्या करेगा? ये पथ को प्रदर्शित करेगा और उसे आगे पहुंचाएगा। यह तंत्रिका आवेग कहलाता है। क्या कहते हैं इसको? तंत्रिका आवेग कहते हैं या Nerve इंपल्स कहते हैं। इस प्रक्रिया में, इस प्रक्रिया में कह सकते हैं कि ये पासे के फेंकने के समान होती है। किसके? पासे के फेंकने के, ठीक है। किसी चीज को हम ऐसे फेंकते हैं मान लो, तो वो क्या होता है आपका? पासे के फेंकने के समान होती है चीज, ठीक है। तो ये आपका कुछ इस तरह से प्रोपेगेट करेगा, ठीक है। ये आपका, ठीक, इसको देख लो थोड़ा, आपको चित्र किस तरह से बनाना। डायग्रामेटिक स्ट्रक्चर ऑफ डाइपोलराइजेशन एंड आपका पोलराइजेशन, ठीक है, डीपोलराइजेशन एंड पोलराइजेशन, ठीक है, ध्रुवीकरण और विध्रुवीकरण का क्या है, ये डायग्रामेटिकल स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसमें क्या है, कहानी आपकी यहाँ से शुरू होगी। मान लो ये क्या है आपका कोई सेल की कोशिका झिल्ली है, क्या है कोशिका झिल्ली, जिसमें आपका क्या होगा, एक तरफ आपका सकारात्मक होगा, दूसरी तरफ आपका क्या होगा नकारात्मक, यानी कि दोनों तरफ क्या होगा अपोजिट चार्ज होंगे, ठीक है। तो मान लो बाहर क्या है आपका सकारात्मक चार्ज और कोशिका के अंदर क्या है, अंदर क्या है झिल्ली के नकारात्मक, ठीक है।
तो एक्साइटेड रीजन, ये क्या है आपका उत्तेजित रीजन या उत्तेजित क्षेत्र है। यहाँ पर क्या होगा आपका कोई भी इंपल्स यहाँ से प्रोपेट कर, प्रोपेगेट करना शुरू करेगा, ठीक है। क्या है, डीपोलराइजेशन यानी कि permitting electric current to flow. यहाँ से आपका क्या होगा, जो आपका इलेक्ट्रिक करंट होगा वो यहाँ से आपका क्या होगा, फ्लो हो जाएगा, ठीक है, बहने लगेगा, ठीक है। ये क्या होगा आपका रेस्टिंग रीजन, ठीक है। तो ये आपका वो क्षेत्र है जहाँ पर आपका क्या है, जो आपका इम्पल्स है वो प्रोपिगेट नहीं कर रहा है, तो उस क्षेत्र को कहते हैं रेस्टिंग रीजन कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका कैसा रेस्टिंग रीजन है। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका डीपोलराइजेशन यानी कि आपका जो इम्पल्स है वो यहाँ पर क्या करेगा, प्रोपेगेट करेगा, ठीक है। तो ये क्षेत्र आपका क्या, क्या, कैसा कहलाएगा, डीपोलराइजेशन। और यहाँ से आपका क्या होगा, करंट का फ्लो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। मान लो पहले स्थिति आपकी ये है, ठीक है, यहाँ पर कुछ समय बाद आपने देखा तो स्थिति आपकी यहाँ पर आ गई, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, स्थिति आपकी यहाँ पर आ गई। जो आपका एक्साइटेड रीजन यहाँ पर था वो अब आपका कहाँ पर आ गया, एक्साइट, एक्साइटेड रीजन यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब आपका जो रेस्ट रीजन था, रेस्टिंग रीजन, वो आपका आगे रह गया और बाकी आपका क्या है, रिकवरी, ठीक है, region, resting potential being restore. अब ये आपका जो पीछे वाला क्षेत्र वो कैसा, रिकवरी रीजन, ठीक है, रिकवरी रीजन है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं रेस्टिंग पोटेंशियल बीइंग रीस्टोर। अब यहाँ पर जो आपका रेस्टिंग पोटेंशियल है या आपका विराम विभव है वो कैसा हो रहा है आपका, दोबारा से यहाँ पर स्टोर हो रहा है, ठीक है, क्या हो रहा है, बीइंग रीस्टोर, ठीक है, दोबारा से अपना रिस्टोर होने जा रहा है। अब आपका जो एक्साइटेड स्टेट है वो कहाँ पहुँच गई, एक्साइटेड रीजन बिल्कुल आपका लास्ट में पहुँच गया। तो ये सभी रीजन आपका क्या कहलाएगा, ये सभी हो जाएगा आपका बीइंग रिस्टोर, क्या, resting potential, resting potential being restore, ठीक है। बाकी आपका जो, अ, रेस्टिंग रीजन था वो अब नहीं बचा है, ठीक है। अब ऐसा कोई रीजन नहीं बचा है जहाँ पर आपका कोई कार्य नहीं हो रहा हो, ठीक है। अब आपका इम्पल्स कहाँ पहुँच गया, यहाँ पहुँच गया, ठीक है, प्रोपेट करके। तो इस तरह से आपको ये स्ट्रक्चर बना लेना किसका, डीपोलराइजेशन एंड आपका पोलराइजेशन का, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक देख लो एक बार, इसको थोड़ा बड़ा करके लो, ठीक। चलिए डायरेक्शन ऑफ इम्पल्स थोड़ा सा इसमें और बचा हुआ है, चलिए अब कह रहा है अंतरातंत्रिका कोशीय संरचना, ठीक है, अंतरा तंत्रिका कोशीय कोशिकीय संरचना जिसे इंटरन्यूट्रल इंटरन्यूरल ट्रांसमिशन के नाम से जानते हैं। कह रहा है विद्युत संरचना संचरण की प्रक्रिया में दो निकटवर्ती न्यूरॉन सिनेप्स करने के करने वाले स्थान पर परस्पर अलग रहते हैं। कहाँ रहते हैं? सिनेप्स करने वाले स्थान पर परस्पर एक दूसरे से दूर रहते हैं या अलग रहते हैं, लेकिन फिर भी उनमें एक प्रकार का प्रभावी स्थानीकृत परिपथ संयोजन रहता है। क्या रहेगा उनमें? किसी एक विशेष स्थान पर क्या रहेगा? परिपथ संयोजन रहेगा, ठीक है। कोई एक स्थान ऐसा होगा जहां उन दोनों का संबंध रहेगा, ठीक है, परिपथ से, ठीक, जो आपका परिपथ होगा। कह रहा है जिसके द्वारा आवेग एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में प्रेषित हो जाता है, ठीक है। अब जो आवेग आपका था वो कहाँ हो जाएगा? एक न्यूरॉन से आपका किसी दूसरे न्यूरॉन में जो है स्थानांतरित हो जाएगा, ठीक है, या प्रेषित हो जाएगा, चला जाएगा, ठीक है। कह रहा है इस मत को प्रायः माना नहीं जाता है क्योंकि तंत्रिका तंत्र आवेगों को दोनों ओर दिशाओं में प्रेषित किया जा सकता है, ठीक है। तो ये जो मत है कि इस यहाँ से आपका दूसरी जगह पहुंच जाएगा, इसको नहीं माना जाता है। क्यों नहीं माना जाता है? ये कह रहे हैं कि तंत्रिका तंत्र आवेगों को दोनों दिशाओं में प्रेषित किया जा सकता है, मतलब उसको आगे भी बढ़ाया जा सकता है और पीछे भी बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। जबकि सिनेप्स, ठीक है, क्या है आपका, जबकि सिनेप्स द्वारा आवेगों का प्रेषण केवल एक ही दिशा में होता है, ठीक है। किसके द्वारा? सिनेप्स के द्वारा जो आपका आवेगों का प्रेषण होगा वो केवल एक ही, चाहे आपका फॉरवर्ड डायरेक्शन हो चाहे आपकी बैकवर्ड, ठीक है। अगर आपका आगे जा रहा है तो आगे जाएगा, पीछे जा रहा है तो पीछे जाएगा, ठीक है, आवेग। इस प्रकार की प्रक्रिया में सिनेप्स का प्रेषण दिशाओं के अनुरूप होता है। किधर होगा? दिशाओं के अनुरूप। आप जो डायरेक्शन चूज करोगे उसी डायरेक्शन में इसका जो है प्रेषण होगा, ठीक है। कह रहा है साइनेप्टिक संचरण, क्या है? साइनेप्टिक संचरण या साइनेप्टिक ट्रांसमिशन की बात करें तो कह रहा है रासायनिक संचरण की जो आपका केमिकल संचरण होता है उसकी विधि में एक्सॉन के सिरे द्वारा विशिष्ट प्रकार का रासायनिक पदार्थ संश्लेषित किया जाता है। किसके द्वारा? जो आपका एक्सॉन होता है, ठीक है। एक्सॉन मतलब तंत्रिका आवेग का सबसे बड़ा भाग, ठीक है। कुछ इस तरह से भी हमने देखा था, ठीक है। ये क्या करता है? एक विशेष प्रकार का रासायनिक पदार्थ का संश्लेषण करता है या निर्माण करता है, ठीक है, जो तंत्रिका आवेग के पहुंचने पर विमुक्त हो जाता है। किसके? अब ये कौन, इसके अंदर जो रासायनिक पदार्थ बनेगा वो तंत्रिका आवेग के पहुंचने पर कैसा हो जाएगा? विमुक्त हो जाएगा, ठीक है, उस जगह को छोड़ देगा। यह बीच के सिनेप्टिक स्थान में विसरित हो जाता है, ठीक है। कहाँ चला जाएगा? बीच के सिनेप्टिक स्थान में क्या हो जाएगा? पहुंच जाएगा और निकटवर्ती न्यूरॉन के डेंड्राइट की सतह पर स्थित एक विशिष्ट रसायन ग्राही पर चला जाता है। कहाँ चला जाएगा भैया? डेंड्राइट की सतह पर। किसकी? जो हमने इस तरह की सतहें देखी थी, कुछ इस तरह की, ठीक है, ऐसे ऐसे आपकी सतहें बनी हुई थी।
इस तरह की, इन्हें हम डेंड्राइट कह रहे थे। क्या कह रहे थे? D E N D R O I T, dendrite, ठीक है। तो इन पर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से जो आपका केमिकल पदार्थ उत्पन्न होता है वो आपका यहाँ चला जाता है, ठीक है। न्यूरॉन के डेंड्राइट की सतह पर स्थित एक विशिष्ट रसायन ग्राही पर चला जाता है। इनमें क्या लगा, क्या लगा रहता है, एक विशेष प्रकार का ऐसा ग्राही लगा रहता है जो केमिकल को ग्रहण कर लेता है, ठीक है। वहां पर आपका ये पदार्थ जो उत्सर्जित होता है वो चला जाता है तथा यह रसायन के रसायन ग्राही से मिलने पर डेंड्राइट की झिल्ली में कुछ परिवर्तन कर देता है। अब ये क्या, इसका काम क्या है, अब क्या करेगा ये रसायन ग्राही से मिलने पर डेंड्राइट की झिल्ली में ये कुछ ना कुछ परिवर्तन कर देगा, ठीक है। जो अब निध्रुवित यानी कि डीपोलराइज, ठीक है, विध्रुवित लिखा है यहाँ पर, निध्रुवित नहीं, कोई बात नहीं, विध्रुवित होकर एक नए प्रकार का क्रिया विभव यानी कि एक्शन पोटेंशियल स्थापित कर लेता है। तो यहाँ पर एक दोबारा से आपका क्या हो जाएगा, एक नए तरह का आपका एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो जाएगा, ठीक है। यह न्यूरॉन की लंबाई के साथ साथ प्रेषित होकर सिनेप्स पर चले जाते हैं, ठीक है। जैसे जैसे न्यूरॉन की लंबाई बढ़ेगी वैसे ये क्या करेंगे, उसके साथ प्रेषित होकर कहाँ चले जाएंगे, आपके सिनेप्स पर चले जाते हैं, ठीक है। और एक दूसरे रासायनिक मध्यस्थ को विमुक्त करने के लिए, उत्तेजित करने के लिए उत्तेजित होता है, ठीक है। क्या होता है, एक दूसरे रासायनिक मध्यस्थ को विमुक्त करने के लिए, उत्तेजित करने के लिए इसका काम क्या होता है, ये उत्तेजित होता है, ठीक है। उसे क्या करेगा, विमुक्त भी करेगा और उत्तेजित भी करेगा, ठीक है। एक न्यूरॉन की निस्रावित धारा एवं दूसरे न्यूरॉन की के क्रिया विभव के बीच एक विशिष्ट प्रक्रिया संपन्न होती है। एक न्यूरॉन से एक विशिष्ट रसायन स्रावित होता है और स्रावित रसायन दूसरे निकटवर्ती न्यूरॉन के विशिष्ट रसायन ग्राही से संयुक्त हो जाता है। तो एक न्यूरॉन का काम क्या होता है, कह रहा है न्यूरॉन से एक विशिष्ट रसायन स्रावित होगा और दूसरा क्या करेगा, दूसरे निकटवर्ती न्यूरॉन के विशिष्ट रसायन ग्राही से संयुक्त हो जाएगा। यानी कि एक न्यूरॉन से निकलेगा और कहाँ पहुंच जाएगा, दूसरे न्यूरॉन पे क्या हो जाएगा, ये संयुक्त हो जाएगा या चला जाएगा। कुछ सिनेप्स प्योरली इलेक्ट्रिकल होते हैं। कैसे होते हैं, कुछ सिनेप्स आपके प्योरली पूरी तरह से कैसे होते हैं, आपके इलेक्ट्रिकल होते हैं, ठीक है, या विद्युत होते हैं, और ये डायरेक्ट न्यूरॉन के बीच कनेक्शन बनाते हैं, ठीक है। क्या करा करते हैं, ये डायरेक्ट न्यूरॉन्स के बीच में क्या करते हैं, कनेक्शन बना लेते हैं, यानी कि संबंध इन दोनों के बीच में सीधे बन जाता है। अधिकतर आपके सिनेप्स केमिकल सिनेप्स होते हैं। मोस्टली आपके सिनेप्स कैसे होते हैं? केमिकल सिनेप्स होते हैं। Nerve इंपल्स का ट्रांसमिशन केमिकल सिनेप्स के अक्रॉस बहुत कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। क्या है? जो आपका Nerve इंपल्स का ट्रांसमिशन है, ठीक है, या संचरण है, वो केमिकल सिनेप्स के अक्रॉस बहुत कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। तो ये कैसा है? थोड़ा जटिल रहता है, ठीक है। कैसा रहता है? थोड़ा जटिल रहता है, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर 24 जिसमें हमने पढ़ा था तंत्रिका आवेग से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तंत्रिका आवेग से आप क्या समझते हैं या Nerve इंपल्स से आप क्या समझते हैं, ठीक है। उसके बाद इसका संवहन तंत्रिका तंत्र में किस प्रकार होता है, ठीक है, इसको हमने पढ़ा था। यह आपसे पूछ लिया जाता है कि विशिष्ट तंत्रिका का अंकित आरेख बनाइए, ठीक है। क्या होता है? विशिष्ट तंत्रिका का अंतिक अंकित आरेख बनाइए और डेंड्राइट, ठीक है, डेंड्राइट भी हमने जाना था। डेंड्राइट से अन्य कोशिकाओं में तंत्रिका आवेग का संचरण किस तरह से होता है, ये आपने पढ़ा था, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। तब तक बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Thanks for watching and share the video.